कोबिड मरीजों के आरगन ट्रांस्प्लांट में अपोलो को बड़ी सफलता पुलिस करमचारी ने जताया डाक्टरों का आभार कोरोना काल में अपोलो हस्पिटल ने कोबिड मरीजों के लीबर और हाठ ट्रांस्प्लांट में बड़ी सफलता हासिल की है इसमें मुंबई पुलिस के एक ऐसे आफिसर का लीबर प्रत्यरपन भी श्रामिल है जो नजीर बन गया आज एक प्रेस कॉंफरेंस में इसकी जानकारी देते हुए अपुलो हास्पिटल के डाक्टर विक्रम राउत और डाक्टर आभा नगराल ने बताया के पुलिस अफसर को बचाने के लिए उनकी बेटी ने अपना लीबर प्रदान किया जिसे सफलता पुर्भग ट्रांस्प्लांट कर दिया गया अपुलो हास्पिटल के डाक्टरों की मान है तो कोरोना काल में 34 मरीजों की किड्नी हार्ट और लिबर ट्रांस्प्लांट किये गये जो सभी स्वस्त हैं सुनिए डाक्टरों ने और क्या कुछ कहा कुने एप कउप्र गया है अपना 2 कोऊना किया गया हना कुरंड कारन के बाद किसी को रिचना हो उनके कारण्सप्लांट उह थे दोनों तरफ से देखना पड़ा और लखिली मैं बोलूंगी good fortune और because of the protocolized approach hospital का जो बहुत strict protocols बने हुए थे कि ये patients successfully transplant हो गए और आज आपके सामने हैं इसे liver disease है जिसकी वज़े से मरने की risk 30% तक है ऐसे patient उनका हमने almost 34 patients का transplant करके उनको नया जिंदगी दिया है कुछ patient ऐसे भी थे जिनको ए प्रोसेस में COVID हुआ उनको भी हमने transplant करके ये जो चार patient है उनको हमें नई जिंदगी दिये है वहीं खुद पुलिस अपसर ने अपनी आप बीती सुनाते हुए सफलता पुर्भक लीवर ट्रांस्पार्ट करने वाले डाक्टरों का अभार जता है बीरो रिपोर्ट TV1 इंडिया पुले